राम राम किसान भाइयों, मैं भरत गहलोत आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूँ आपकी अपनी favourite YouTube channel all India potato farmers में। किसान भाइयों, आज 15 मई 2023 सोमवार। <clears throat> कल रविवार को सभी मंडियों में छुट्टी थी तो मैंने video नहीं बनाया, लेकिन आज मैं आपको आलू के रेट के बारे में बताऊंगा और आने वाले हफ्ते में आलू की क्या पोजीशन रह सकती है उसके बारे में भी बताऊंगा। तो किसान भाइयों, video पूरा देखें, स्किप करके ना देखें। अगर आप video पूरा देखेंगे तो आपको पूरा जानकारी मिलेगा और मेरे को भी नए नए video बनाने और video के ज़रिए आपको जानकारी देने का मौका मिलेगा। तो किसान भाइयों, सबसे पहले बात करें pukhraj आलू की। तो किसान भाइयों, मैं आपसे एक स्पष्टता कर दूं कि ये जो मैं रेट बताऊंगा वो 20 किलो के हिसाब से होगा और कोल्ड स्टोरेज पे, गुजरात में कोल्ड स्टोरेज पे जो रेट में बिक्री हो रहा है उस रेट की बात है, तो ये ध्यान में रखें। तो सबसे पहले pukhraj आलू की बात करें तो pukhraj आलू अभी एक सौ पचहत्तर रुपये से लेके दो सौ रुपये बीस किलो के हिसाब से अभी बिक्री हो रहा है। एकदम बढ़िया क्वालिटी वाला आलू हो तो दो सौ रुपये प्लस भी बिक्री हो जाता है। उसके बाद बात करें <clears throat> khyati आलू की, तो khyati आलू फ़िलहाल दो सौ रुपये से लेके दो सौ तीस रुपये की बीस किलो के हिसाब से अभी सौदे हो रहे हैं, कोल्ड स्टोरेज पे बिक्री हो रहा है। उसके बाद बात करें badshah आलू की, तो badshah आलू दो सौ पचास रुपये से लेके तीन सौ रुपया बीस किलो के हिसाब से अभी कोल्ड स्टोरेज पे बिक्री हो रहा है। और badshah आलू ज़्यादातर ग्रेडिंग करके ही जाता है, गीला नहीं जाता है, जबकि उसके मुकाबले pukhraj आलू और khyati आलू ज़्यादातर गीला ही जाता है अभी इस टाइम में, गुजरात की बात करूँ तो। उसके बाद बात करें colomba आलू की, तो colomba आलू कोई कोई किसान ही बेच रहा है, लेकिन जो भी किसान बेच रहा है उसको दो सौ पचास रुपये से दो सौ नब्बे रुपया, तीन सौ रुपये तक भी बीस किलो के हिसाब से पैसे मिल रहे हैं। उसके बाद बात करें लॉकर आलू की, तो लॉकर आलू दो सौ साठ रुपये से लेके <clears throat> तीन सौ पच्चीस रुपया बीस किलो के हिसाब से अभी बिक्री हो रहा है। उसके बाद बात करें किसान भाइयों एल आर आलू की, तो एल आर आलू दो सौ बीस रुपये से लेके दो सौ अस्सी रुपया और एकदम बढ़िया क्वालिटी का साइज वाला आलू हो तो तीन सौ रुपया बीस किलो के हिसाब से अभी कोल्ड स्टोरेज पे बिक्री हो रहा है। तो किसान भाइयों, ये थे आज पंद्रह मई दो हज़ार तेईस के दिन, सोमवार के दिन गुजरात में कोल्ड स्टोरेज पे जो रेट पे आलू के सौदे हो रहे हैं उसके बारे में ये जानकारी थी। अब बात कर लेते हैं किसान भाइयों के आने वाले हफ्ते में आलू की क्या पोजीशन रह सकती है। तो किसान भाइयों, फ़िलहाल आज की तारीख में देखें तो रेट में कोई ज़्यादा उतार चढ़ाव नहीं है, लेकिन जो आलू की जो डिमांड है, जो लेवाली है, उसमें थोड़ी सुस्ता दिख रही है, मतलब कि लेवाली थोड़ा कम हुआ है। इसका मेन वजह ये है कि फ़िलहाल पूरे भारत में सभी जगह पे गर्मी अपना सितम ढा रही है और गर्मी में आलू की खपत थोड़ी कम हो जाती है, तो इसी वजह से लेवाली थोड़ा कम है। तो किसान भाई चिंता ना करें, आने वाले <clears throat> हफ्ते के बाद मतलब कि 20 तारीख 22 तारीख को से आलू के रेट में सुधार चालू हो जाएगा, मेरे, ऐसा मेरा मानना है। <clears throat> तो किसान भाइयों, अभी अपना आलू बेचने में जल्दबाजी ना करें। जब भी आलू के रेट में थोड़ा सुधार हो तब अपना आलू निकालने की सोचे, बिक्री करने की सोचे। तो किसान भाई होता क्या है कि जब भी मान लो कि किसी किसान भाई का जो आलू है पहले पाँच सौ या छः सौ रुपये पैकेट बिक्री हुआ और उसके बाद फिर वो डाउन होके साढ़े चार सौ रुपये हो जाता है और उसके बाद फिर वो साढ़े पाँच सौ छः सौ रुपये में चला जाता है, तब जाके किसान आलू बेचने की सोचता है। तब जाके उनको लगता है कि अभी जो साढ़े चार सौ रुपया या या पाँच सौ रुपया चल रहा था उसके हिसाब से मेरे को साढ़े पाँच सौ या छः सौ रुपया मिल रहा है, तो ये रेट अच्छे है। लेकिन जब भी ऐसा होता है तभी आलू की निकासी होता है। अगर किसान भाइयों अगर एक ही रेट पे आलू बिकता जाएगा, या तो आलू में भाव में बढ़ोतरी होती जाएगी या तो भाव डाउन होते जाएंगे, तो आलू में निकासी नहीं होती है। ये जो अप डाउन वाला खेल चलता है, मतलब कि भाव में अप होता है थोड़ा, फिर थोड़ा डाउन होता है, अप होता है, डाउन होता है, और यही सिस्टम से ही आलू में निकासी होती है। ये मेरे पिछले आठ साल का एक्सपीरियंस कहता है और यही सच्चाई है। तो किसान भाइयों अभी आलू के रेट में थोड़ा सुस्ता है, तो आने वाले हफ्ते या दस दिन में जब आलू के रेट में सुधार होगा तो फिर निकासी बढ़ेगी। और 2023 में एक पॉजिटिव बात यह है कि पहले तो जो हल्ला मचा हुआ था बम्पर पैदावार वाला, तो उतना हल्ला जो मचा उसके हिसाब से पैदावार नहीं आया, मतलब कम नहीं है, लेकिन जो बताया जा रहा था कि aloo coldstorage में रखने के बाद भी बहुत सारा बच जाएगा, आलू फेंकने की कगार पे आएगा, लेकिन ऐसा संभव नहीं हुआ, ऐसा नौबत नहीं आया, ऐसा पोजीशन नहीं हुआ। उसके बाद बात हुआ कि जो डंप वाला आलू जो किसानों ने अपने खेतों में ढेरी लगाया है वो कोल्डो के दरवाजे मई तक नहीं खुलने देंगे। तो किसान भाइयों ये भी पॉजिटिव हुआ कि जो कोल्ड के दरवाजे पूरे भारत में अप्रैल में ही खुल गए और अप्रैल में ही अच्छी निकासी हुई। तीसरा बात ये हुआ कि इतना पैदावार आने के बाद भी, इतना नेगेटिव प्रचार होने के बाद भी कोल्ड में से जब आलू निकलना चालू हुआ, डंप वाला आलू बिकना चालू हुआ, तो रेट खेतों से बेहतर मिले। ये तीसरा साइन था। और चौथा पॉजिटिव साइन ये है कि अभी तक जब से खेत का आलू ख़त्म हुआ और डंप का आलू चालू हुआ, कोल्ड का आलू आलू बिक्री, कोल्ड के आलू की बिक्री चालू हुआ, तब से लेके आज तक रेट में डाउन नहीं आया है। ये बहुत बड़ा साइन है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि कट्टा पंद्रह सौ रुपये बिक जाएगा, दो हज़ार रुपये बिक जाएगा। मैं फालतू की बातें नहीं करता हूँ, मैं सत्य पे बात करता हूँ, सच्चाई पे बात करता हूँ, तथ्यों पे बात करता हूँ। और मेरा मानना ये है कि आने वाले हफ्ते में, मतलब कि आने वाले समय में आलू के रेट बेहतर मिलेंगे। तो जब भी आलू के रेट बेहतर मिले किसान भाइयों, तो अपना आलू थोड़ा थोड़ा करके धीरे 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 हर रेट में बेचने की कोशिश करें। अपने आलू के स्टॉक को रोक के ना रखें और ना ही एकदम सब बेचते। मैं बोलता हूँ कि अपना आलू हिस्सों में बांट कर थोड़ा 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 करके बेचते रहे, जिसकी वजह से क्या होगा कि आपको आपके आलू का जो स्टॉक है वो धीरे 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 करके नील हो जाएगा और आपको हर रेट में आलू बेचने का मौका मिलेगा और जिसकी वजह से आपको कभी भी ऐसा नहीं दिन आएगा कि आपको नुकसान गया। तो किसान भाइयों, अगर मेरी बात सच्ची लगी हो और अगर मेरी जानकारी पे आपको भरोसा हो तो video को लाइक ज़रूर करें, एक कमेंट करें और दूसरे किसान भाइयों तक भी ये video शेयर करके जानकारी पहुंचाए। और दूसरी बात यह है कि जिन किसान भाइयों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बाजू वाले नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके रखें, जिसकी वजह से आपको video का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। तो किसान भाइयों, आपका दिन शुभ रहे, इसी आशा के साथ आपसे विदा लेता हूँ। जय जवान, जय किसान।